तो केंद्र की मोदी सरकार ने अपने दूसरे कार्यकाल का आखिरी पूर्ण बजट पेश कर दिया है, जिस पर लगातार प्रतिक्रियाएं निकल कर आ रही हैं। वहीं केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर ने भी इस बजट पर प्रतिक्रिया दी है और बजट को जनता के हित में बताया है। राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर ने कहा कि कोई राजनीतिक या चुनावी बजट ये नहीं है, बल्कि ये आम लोगों के हित में लाया गया विकास वाला बजट है।
हमारे साथ इस वक्त केंद्रीय मंत्री कृष्णपाल गुर्जर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि बजट को लेकर उनकी क्या प्रतिक्रिया है। सर, कैसे देखते हैं इस बार इस बजट को?
देखिए, बहुत देश को आगे बढ़ाने वाला बजट है। इसमें कोई न राजनीतिक बजट है, न ही चुनावी बजट है। ये उज्जवल भारत और समृद्ध भारत का बजट है। इसमें अगले 25 साल यानी कि जो अमृत काल है, यानी कि विकासशील से विकसित भारत की झलक दिखाई देती है। इसलिए इस पे हर वर्ग पर फोकस किया गया है। इसमें आप देखेंगे तो रोजगार सृजन, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन पर पूरा फोकस है। उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, आप देखेंगे जो ये tourism development, cooperative society development, इस पर पूरा फोकस है। मतलब और ये सब रोजगार देने वाले चीज़ें हैं तीनों की तीनों।
और इस बजट को लेकर कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडिया इंडस्ट्रीज यानी सीआईआई के एक्सपर्ट्स ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। PTC NEWS से खास बातचीत में एक्सपर्ट्स ने सरल और आसान भाषा में बजट को समझाने की कोशिश की है। सुनिए उन्होंने क्या कुछ कहा।
अगर हम एक आम आदमी के नज़रिए से देखें जो बजट की तकनीकी चीज़ों को और जो कहते हैं ना कि बड़ा टिपिकल से टर्म्स होते हैं वो नहीं समझ पाता, तो उसके लिए आप अगर दो लाइन में बजट को समझाना चाहें तो क्या कहना चाहेंगे?
एक्चुअली बजट में जब आदमी इंडिविजुअल लेवल पर देखते हैं तो वो देखता है मुझे कितना फ़ायदा हो रहा है। तो सबसे पहले इनकम टैक्स आता है। तो इनकम टैक्स रिजीम में जैसे आपने कहा कि उन्होंने बहुत ज़्यादा चेंजेस किए हैं पर्सनल टैक्सेशन में, और पर्सनल टैक्सेशन में उनका जो एक तो स्लैब बढ़ाई है, दो सिस्टम उन्होंने चलाए थे, एक पुराना है एक नया है, एक में जो एग्जम्पशन ले सकते हैं एक में नहीं एग्जम्पशन ले सकते, उन्होंने दोनों में ख्याल किया है। तो जिसमें पुराने वाले में भी उन्होंने आपको लिमिट्स बढ़ा दी है ढाई से तीन लाख, लेकिन नए में उन्होंने फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा लाई है।